नमशकार दोस्तों, हिंदी कोच चैनल पर आप सबका स्वागत है। इस वीडियो में हम स्वतंत्रता दिवस पर दस वाक्य का नेबन लिखेंगे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले, अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक जरूर कीजिए। और ऐसे ही और वीडियोज देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। पहला वाक्य है स्वतंत्रता दिवस भारत में हर साल 15 अगस्त को मनाया जाने वाला एक महत्तोपून राष्ट्रिय दिवस है। में आपको अगस्त करिकर राष्डाओ गल पल ले पपार में पार वाल, बदिए। और भाष्ट को अपोन, रे वाल, में राष्ट को अगस्तों, आपको तोड़ पलात्स कास्त्राइब कार पार वाल, जल, आपको पलाष्ट दूसरा वाक्य है यहाँ 1947 में एतिहासिक दिन की याद दिलाता है जब भारत ने ब्रिटिश सासन से अपनी स्वतंत्रता प्राप्त की थी तीसरा वाक्य है यहाँ दिन हर भारतिय के लिए बहुत महत्व रखता है चोथा वाक्य है यहाँ दिन स्वाशासन के एक नए योग की शुरुवात थी टुरुप्द। पांचवा वाक्य है यह हमारी स्वतंत्रता के लिए हमारे स्वतंत्रता सेनानियों द्वारा किये गए बलिदानों को याद करने का दिन है चटा वाक्य है यह दिन राष्ट्रिय गौरव, एकता और कृतग्यता की भावना पैदा करता है प्रियं दो लाद किमेदाल मेरी करने इन अवारी से जी घब लिन सेगाँ प्रियं हाउ वाल प्रियं हाई अगला वाक्य है यहाँ लोगतंत्र, समानता और न्याय के मुल्यों की याद दिलाता है जो हमारे रास्ट्र की नीव बनाते हैं आठवा वाक्य है यहाँ हमारी सम्प्रभूता का जश्न मनाने का दिन है जो हमारे वाक्य है यहाँ है यहाँ है यहाँ है यहाँ है झाल झाल अगला वाख्य है यहाँ एक सम्रुद्ध, समवेशी और समाश्यपोन भारत के निर्मान के लिए हमारी प्रतिबधता को नविनिकृत करने का एक अवसर भी है आखरी वाख्य है हमें अपने रास्ट्र की प्रगती और विकास के प्रती अपनी सामुहिक जिम्मेदारी की पुष्टी करनी चाहिए हमें आखरी आखरी है